ज्ञान मार्ग। किस मतलब से हमने जन्म लिया है? क्या इसका अर्थ धन प्राप्ति, संतान उत्पत्ति, घर बार बनाना, ऐश करना है? हम कौन हैं? कहाँ से आए हैं? कहाँ जाना है? <clears throat> साधना में संकीर्तन की बड़ी महिमा है। आत्म संकीर्तन से बढ़कर नाम सिमरन है। नाम सिमरन से बढ़कर है जप। जप से बढ़कर है ध्यान और ध्यान से बढ़कर है विचार। विचार सबसे श्रेष्ठ है। यदि आप लोग विचारधारा को सतमार्ग पे लगाओ तो अच्छा है। विचार हमें असत से छोड़कर सत की ओर ले जाता है। धारणा उठती है कि मैं कौन हूँ? क्या मैं ये शरीर हूँ? नहीं नहीं, ये शरीर तो नश्वर है। शरीर के जलने के बाद भी मैं रहूँगा। शरीर तो थोड़े समय के लिए मिला है। जो वस्तु थोड़े समय के लिए होती है वो सत्य नहीं होती। कभी सुख कभी दुख चलता ही रहता है। मैं शरीर हूँ, ये अज्ञानता की जड़ है। मन बुद्धि शरीर है। यदि जड़ ही निकल जाएगी तो फिर क्या होगा? चारों ओर सत्य ही सत्य दिखाई देगा। विचार शक्ति से अज्ञानता की जड़ निकल जाएगी। सारा दिन यदि हम प्रश्न करेंगे अपने आप से कि ये शरीर क्या है, ये शरीर तो कुछ भी नहीं है, फिर मैं क्या हूँ? मैं इस शरीर के अंदर आत्मा हूँ। जैसे ही ध्यान गया अंतरंग में, बस काम बन गया। साधना में विचार ही पहला कदम है। जैसे जैसे विचार उठता जाता है, साधना में मदद मिलती है। जिस जगह से मैं उठ रही है वहाँ पहुँचो। सब वृत्तियाँ अंदर को ले जाओ। जब तक मनुष्य भक्ति मनुष्य भक्ति मार्ग में रहता है, तब तक दो चीजें, भक्त और भगवान, दिखाई देती हैं। परंतु जब मनुष्य ज्ञान मार्ग में पहुंच जाता है तो एक ही चीज दिखाई देती है, उसे हर जीव में भगवान दिखाई देता है। आत्मा और परमात्मा में भेद नहीं दिखाई देता। किसी ने कहा है, कुछ भी नहीं करना है हमने, अपने आप को पाना है। माटी की ये देह है तेरी, इसका कौन ठिकाना है। एक ही जगह से मैं उठ रही है। आत्मा में दो नाम की कोई चीज नहीं है। हमें अपने आप को पाना है। इसी को सेल्फ रियलाइजेशन कहते हैं। आत्मा के ऊपर पड़े हुए पदों को हटाना चाहिए। आत्मा के ऊपर पड़े हुए पर्दों को हटाना चाहिए। आत्मा पर जो मन बुद्धि शरीर के पर्दे पड़े हैं, उन्हें हटाना है। सबसे ऊपर अन्नमय कोश है। शरीर उनके जोर पर जिंदा रहता है। उनसे गुजरकर आत्मा के पास पहुंचना है। दूसरा है मनोमय कोश, जो विचार करता है। तीसरा प्राणमय कोश, जरा वृत्ति अंदर करो तो प्राणों का भास होता है। चौथा ज्ञानमय कोश, वो अलग ही दिखता है, वो और ही दुनिया है। और पांचवा विज्ञानमय कोश, जब वो अनंत में मिल जाता है। बिंदु के अंदर सिंधु है, उसी भगवान को पाना है। पुस्तकें पढ़ने से गुजारा नहीं होता। जब भक्ति और प्रेम परिपक्व हो जाता है, तब ये विज्ञान अंदर से उठता है। गुरु नानक देव जी बचपन से ही अपने रंग में रंगे रहते थे। उनके पिता उनको पचास रुपए देते थे। वे उन पचास रुपयों को लेकर उसका लंगर कर देते थे। उनका बहनोई दौलतपुर में काम करता था। उनके दामाद ने नवाब साहब को कहा कि नानक अच्छा आदमी है, उसे काम पर लगा देना चाहिए। लोग उससे रसद लेकर जाते थे। उन्होंने उसे वहां लगा दिया। वे फौज के आदमियों को अनाज तोल कर देते थे। बारह किलो तक तो गुरु महाराज गुरु नानक देव ठीक नाप देते थे, परंतु जब तेरहवां तेरहवां नापना होता था, जो ही उनके मन से तेरह निकला, त्यों ही वो कहते चले जाते, मैं तेरा, मैं तेरा, मैं तेरा, और अनाज डालते चले जाते। जो लोग बारह से ज़्यादा लेकर जाते उन्हें बड़ी हैरानगी होती थी। वे मज़े में रहते थे। रोज वहाँ पर यही तमाशा होने लगा।
बात फैलते फैलते देर न लगी। एक दिन नवाब के कानों में ये बात पहुंच गई। नवाब को जब पता लगा तो उसने बहनोई को बुलाया और दोनों छुपकर देखने लगे कि अनाज कैसे तोला जाता है। वही बात हुई, जब तेरा आया वहीं उनके होश गुम हो गए। नवाब को गुस्सा आया, परंतु जब स्थिति देखी तो मन पसीज गया। उसने वजीरों से कहा कि अनाज की चेकिंग करो। जब अनाज की चेकिंग की गई तो जितना अनाज निकलना था उससे भी ज़्यादा अनाज निकला। वो उनके चरणों में गिर गया और कहने लगा, आपको नौकरी करने की क्या ज़रूरत है महाराज, आप तो बहुत शक्तिमान हैं। आप चलिए मेरे साथ मेरे दरबार में। देखो कितना शुद्ध प्रेम था। प्रेम के सामने मनुष्य को कुछ नहीं दिखता। दूसरा ब्रह्म ज्ञान मिलता है गुरु कृपा से, परंतु याद रखो प्रेम भी गुरु की कृपा के बिना नहीं मिलता। ज्ञान पाना ही अंतिम अवस्था है, इसलिए अनेक जन्म लग जाते हैं इसे पाने को। जिस वक्त विचार उठा कि मैं कौन हूँ, उस दिन सोचो कि फोड़ा फट गया और पस निकलनी शुरू हो गई। सोचो कि अब बीमारी ठीक होने लगी है। जब शरीर को ही महत्व नहीं दोगे तो धंधे किसके हैं, रिश्तेदार किसके हैं? किसी ने मार दिया, किसी ने मार दिया या किसी ने मान दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक बार रामदास जी जब रेलवे से बाहर किसी दूसरे शहर जाने लगे, तब वे रेलवे स्टेशन जाकर गाड़ी में बैठ गए। थर्ड क्लास का डब्बा था। उन्हें छोड़ने आए लोगों ने हजारों की संख्या में मालाएं पहनाई। गाड़ी चल पड़ी। रास्ते में भीड़ बढ़ती गई। जब बहुत भीड़ हो गई तो वे नीचे बिस्तर बिछाकर सो गए। थर्ड क्लास का डब्बा होने के कारण भीड़ बढ़ती चली गई और लोग उन्हें पैर मारकर जाने लगे। किसी को क्या पता कि वे नीचे सोए हैं। स्वामी रामदास जी सोचने लगे, क्या भगवान की माया है। शाम को तो इस शरीर को हजारों मालाएं पहना दी गईं और रात को हजारों ने ठोकरें लगा दी, परंतु रामदास को क्या फर्क पड़ता है। हम हर काम को एम रखकर करते हैं। माया हमें सोचने नहीं देती कि ये जीवन क्या है। जिनके लिए हम पागल बन गए हैं वो वास्तव में है क्या।
धन का क्या है? पिछले कई जन्मों में हम कितना ही धन छोड़कर आए हैं और हर जन्म में छोड़ते जाते हैं। हर जन्म में पहले हम प्रण करते हैं कि अब हम माया में नहीं फंसेंगे, परंतु जैसे ही जीव जन्म लेता है वैसे ही माया उसे अपनी जंजीरों में बांध लेती है। ये फांसी तब छूटती है जब सच्चे सतगुरु मिलते हैं। कितनी भी साधना कर लो, बिना गुरु की कृपा के कुछ नहीं बनता। आखिरी स्टेज में तो साधना भी काम नहीं देती, शुद्ध पवित्र प्रेम से ही बात बनती है। यदि काल कोठरी से निकलना है तो प्रेम क्यों न किया जाए। संसार का रास्ता पहले प्रिय लगता है, फिर अप्रिय लगता है, परंतु अध्यात्म का रास्ता पहले अप्रिय लगता है, फिर प्रिय लगता है। विचार शक्ति सबसे ऊंची है। विचारधारा को पानी का बंद कहते हैं। उसकी दो धाराएं हैं, एक संसारी, दूसरा आध्यात्मिक। संसार की धारा को बंद करो। महाप्रभु के एक शिष्य थे जगदानंद जी महाराज, पुरी में रहते थे। पाँच सौ रुपये पिता से लेकर भंडारा करते थे। वे जगन्नाथ जी का प्रसाद लेकर अपना राम नाम लेते थे। वो भी उन्होंने त्याग दिया और पाँच सात दिनों से वे चावल, जो चावल सड़ जाते थे, जिन्हें भोग लगाया जाता था, बहुत सारा तो बिक जाता है, परंतु जो नहीं बिकता और सड़ जाता है उसे फेंक दिया जाता था, जो कि वे जानवरों को डालते थे। वे उसे उठाकर धो लेते और उसे चबाकर अपना पेट भरते थे। इतनी इंतहा भक्ति की उनकी, इतनी महान त्याग उन्होंने किया। वे इतने शर्मीले थे। महाप्रभु ने उनसे पूछना, पूछा कि आप क्या जानना चाहते हो? उन्होंने कहा, महाराज, मैं ये जानना चाहता हूँ कि ज्ञान का मार्ग क्या है। उन्होंने बताया कि ज्ञान मार्ग दो किस्म का होता है, एक सुजाति, दूसरा विजाति। सुजाति उसे कहते हैं जो अपनी ही बिरादरी का हो, यानी कि जो शरीर नहीं आत्मा का, वही सुजाति है, वह सदा सुखी रहेगा। और विजाति वो जो संसार, संसारी माया की ओर जाने देगा, वो दुखी रहेगा। जब दरिया सागर से अलग होता है तो भटकता रहता है। उसी प्रकार जीव ब्रह्म से बिछड़ता है तो दुखी रहता है।